नमस्कार, मैं हूं कविता उपाध्याय और आप हैं Bharat Tv के साथ। आज हमारे साथ में ऐसी शख्सियत हैं जो कि समाज में लगातार काम कर रहे हैं। पहली बार मौका मिला है Bharat Tv के साथ में, हम एक्सक्लूसिवली आए हैं मनचंदा जी के साथ में बात करने। अशोक मनचंदा जी हमारे साथ में लायंस क्लब दिल्ली करोल बाग डिस्ट्रिक-321ए-3 की करंट में सेकंड वीडीजी हैं और इनको क्योंकि सेशन जो है इसमें इलेक्शन के बाद में दो दिन दो इयर्स पहले का जो सेशन होता है उसके लिए करंट में इनको गवर्नर का गवर्नर के लिए विनिंग हो चुके हैं, यानी कि सेशन 23-24 उसके लिए। सबसे पहली बात, ये जो सारे पद होते हैं ये क्यों होते हैं? समाज सेवा के लिए, क्योंकि इसमें सिर्फ एक ही चीज़ होती है कि इंसान इंसान के किस तरीके से काम आ सकता है। अशोक जी से बात करेंगे। अशोक जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Bharat Tv में। अशोक जी, अभी हाल ही में सेकंड वीडी सेकंड वीडीजी हैं और गवर्नर भी आपको चुन लिया गया है आगामी सत्र के लिए। क्या कहना है, किस तरीके से काम करते हैं Delhi लायंस क्लब की टीम?
नमस्कार मैम, बहुत अच्छा लगा आपने समय निकाला। <clears throat> लायंस क्लब से मैं जुड़ा हुआ हूँ 96 से। आज मुझे लगभग 25 साल हो गए। मैं वहाँ पे हर पद बोले तो ट्रेजरार, सेक्रेटरी, फिर प्रधान, उसके बाद हमारी लाइन आती है जोन चेयरमैन, रीजन चेयरमैन, फिर हम लोग जुड़ते हैं कैबिनेट के साथ।
जी।
10 साल, 10 से भी बल्कि 15 साल मैंने कैबिनेट के साथ मिलकर लगभग हर ओहदे पे मैंने काम किया। मेरे काम को देखते हुए, मेरे नेचर को, मेरे व्यवहार को देखते हुए उन्होंने मुझे आग्रह किया कि मनचंदा जी आप एज ए गवर्नर के लिए आओ। तो मैंने अपना समय निकालकर उन सब लोगों से डिस्कस किया कि मैं समझता था कि मैं इस पद पर पहुंच सकता हूं। जैसे ही उन्होंने विचार किया तो हमारे इलेक्शन हुए, then मैं विन करने के बाद इस पद पे पहुंचा हूं।
सर, लायंस क्लब जो है वो लगातार समाज सेवा करती है। आपका जो नारा है वी सर्व, उसको लेकर के किस तरीके से आप लोगों के बीच में, कहा जाए कि समाज के बीच में उतरते हैं और क्या-क्या सेवा प्रमुखता से आप देते हैं?
आ, हमारा मुख्य मुद्दा है वी सर्व। हम लोग सर्व सर्व करते हैं, सेवा करते हैं नीडी लोगों की। हमारे हिंदुस्तान में, पूरे विश्व भर में नीडी लोगों की गिनती बहुत ज़्यादा है। सबको किसी ना किसी की ज़रूरत है। हम लोग मेडिकल मेडिकल के अलावा ज़रूरतें, खाना, लंगर, हंगरी लोगों के लिए, गरीब लोगों के लिए, बीमार लोगों के लिए हर तरह की डोनेशन भी प्रोवाइड करते हैं, मेडिकल चेकअप प्रोवाइड करते हैं। इस बार हमारा इस साल का एक नया मुद्दा है डायबिटिक रेटिनो, जो हमारा मेन मुद्दा है, उस पर लाखों रुपए खर्च होते हैं।
जी।
और हम लोग सब मिलकर, हमारी संस्था पूरे इंटरनेशनल में है, ये लगभग 210 कंट्रीज़ में है। हमारे इंडिया के अंदर इंडिया के अंदर लगभग ढाई लाख मेंबर हैं।
ढाई लाख मेंबर पूरे भारत देश में हैं और हम लोग सब मिलके ये काम करते हैं।
अ, सर, अभी हाल ही में आपने डिस्कस किया कि आप एक, एक डायबिटिक को लेकर के ख़ास तौर पे इस तरह का प्रोजेक्ट ला रहे हैं। अगर बात करते हैं प्रीत विहार में गगन विहार की, तो आपका होम्योपैथिक सेंटर खुला है और लगातार लोगों के बीच में कहा जाए उन ज़रूरतमंदों की मदद कर रहा है, उन ज़रूरतमंदों को दवाइयाँ दे रहा है होम्योपैथिक सेंटर के अंदर, और भी तमाम चीज़ें हो रही हैं, उसके बारे में थोड़ा सा आप जनता को बताएँ।
मैं समझता हूँ ये तो गगन विहार के प्रधान जी ने मुझे कोऑपरेट किया, मैं उनका तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। प्रधान रमेश गर्ग जी, जिनके साथ फ्रेंडली हम लोग ने डिस्कस करी कि यहाँ पे एक, यहाँ पे नीडी लोग बहुत हैं आसपास एरिया में, जगतपुरी एंड अदर एरियाज़ में, कि जिनको दवाइयों की इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो प्रधान जी ने मुझे जगह प्रोवाइड कराई और मैंने अपना लायंस क्लब से मिलकर ये आगे प्रपोजल रखा और अप्रूव हो गया। और ये हमारा एक छोटा सा है, इसको आगे और बढ़ाएंगे। इसके आगे जो नीडी लोग हमारे पास आएंगे उनको ग्लूकोज, एलोपैथिक दवाई, आप डे बाय डे देखते जाएंगे कि ये एक डिस्पेंसरी आज छोटा पौधा है और ये बड़ा पेड़ बन के नजर आएगी आपको।
अ, सर, अ, आपका जो है अ, मनचंदा बिल्डकॉन प्राइवेट लिमिटेड के नाम से जो है आपका एमबीपीएल यानी कि कहा जाए आपका अपना बिजनेस भी है। इस तरीके से अगर देखा जाए, क्योंकि कोरोना काल में आपने खुद भी ग्राउंड लेवल पर उतर करके सेवा की है, तो पूरी टीम खास तौर पे मैं देख रही हूँ, आप, आप आपसे मैं एक चीज़ और भी बताऊंगी अपने दर्शकों से कि ये जो लायंस क्लब का इनके पास जो आ, कहा जाए ये टैग जो इन्होंने अपने शर्ट में टाई करा हुआ है, ये इनकी सबसे बड़ी पहचान होती है, ये इनका सिंबल होता है। सर, आपका जो बिज़नेस है, बिज़नेस टाइकून हैं आप यहाँ के, किस तरीके से आपके आगे के विजन्स रहेंगे लोगों में सेवा करने के, क्योंकि गवर्नर के लिए आप अभी से चुन लिए गए हैं।
मेरा कंस्ट्रक्शन का बिजनेस है, मैं प्राइवेट काम भी करता हूँ, गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट भी करता हूँ। गवर्नमेंट बोले तो टाटा पावर के, जिंदल ग्रुप, इन लोगों के ऑफिसेज वगैरह बनाता हूँ। लेकिन मेरी टीम वर्क है, मेरा बेटा भी मेरे काम में साथ है। फिर भी यहाँ से समय निकाल के लोगों की सेवा करना मुझे बहुत अच्छा लगता है।
आगे के लिए क्या आपने विज़न रखा है कि मुझे अब एज अ गवर्नर इस तरीके से काम करना है जनता में?
मैं आप लोगों को और भी बताता हूँ, पब्लिक सेवा में हमारे एरिया में यहाँ एक जागृति इंक्लेव मंदिर है जहाँ पे मैट्रिमोनियल सिस्टम चलता है, तो वो काम भी मैं तहे दिल से दिल से समय निकाल करके हम लोग लोगों की सेवा करते हैं और हमें आनंद मिलता है।
जी।
हम अपनी खुशी के लिए लोगों के काम करते हैं।
ब्लड डोनेशन कैंप जैसी भी सुविधाएं आप लगातार करते हैं और हेल्थ चेकअप कैंप भी आप लगातार कराते रहते हैं। आ, क्या सर आपसे अगर आ, कहा जाए, आप लोगों को अगर आपसे सीखने को मिले तो क्या एक चीज कहा जाए गुरु मंत्र आपसे निकल के आएगा हमारे दर्शकों के लिए?
गुरु मंत्र ये कह सकता हूँ, अगर परमात्मा ने हमें कुछ दिया है तो हम कुछ देना सीखें।
ऐसे ऐसे हाथ ना फैलाएं, देना सीखें। और लाइनिज्म में सबसे पहले हमें सबसे पहले और सबसे लास्ट यही बात की जाती है कि अपने हाथ को ऐसे रखें, लोगों को दो। हमारे पास बहुत कुछ पड़ा है।
जी।
ऐसे ऐसे देश में, हमारे Delhi में सब जगह लोग हैं, लोगों का पैसा बैंकों में ही पड़ा रह जाता है, लोग यूज ही नहीं कर पाते और भगवान को प्यारे हो जाते हैं। वो पैसा किसी काम नहीं आता। मैं चाहता हूँ वो पैसा यूज़ करो, जितनी आपको ज़रूरत है आप अपने लिए रखो, उससे ज़्यादा पैसा है तो पब्लिक को सेवा करने में आपको सुकून मिलेगा, आपको आनंद मिलेगा, आप और आपका परिवार सदा खुश रहेगा, लोगों की दुआएं मिलेंगी आपको। एक बार करके तो देखो, लायंस मेंबर बनो, पता चलेगा क्या चीज़ होती है। एक अंदरूनी अंदरूनी आनंद मिलेगा आपको।
अंदरूनी आनंद मिलेगा। ऐसी चीज़ें वास्तव में ही इन्होंने बिल्कुल ठीक कहा कि कुछ चीज़ें हम चाहें तो क्यों नहीं संभव हो सकती। सर चलते चलते ये ज़रूर पूछूंगी, अगर आपसे जुड़ने का मौका मिले, आपके टीम में आने का मौका मिले, तो क्या वो चीज़ें होनी चाहिए, कैसे आपसे जुड़ा जा सकता है लॉयंस क्लब में?
लायंस क्लब में मैं स्वागत करता हूं आपका, और भी मेंबर्स जो पब्लिक सेवा करना चाहते हैं। हमारा ये लायंस क्लब कोई कमाने का धंधा नहीं है, खर्च करने का है।
जी।
इसमें देना है, लेना नहीं है। पर लेना परमात्मा से है, देना आम पब्लिक को है। जितना पब्लिक को दोगे उतना आप सुखी रहोगे, उतना खुश रहोगे, उतना आनंद मिलेगा।
क्या बात है। देखिए अशोक जी से तो मैंने भी आज बहुत कुछ सीखा है और निश्चित तौर पर आप भी इस बात से वाकई में प्रभावित हुए होंगे कि अगर आपको ईश्वर आप में क्षमता देता है तो आपको भी कहीं ना कहीं ईश्वर को या फिर इस प्रकृति को कुछ तो वापस देना चाहिए जाने से पहले। और हाँ, अशोक जी की बात का ध्यान रखिएगा, अगर आपको जुड़ना है, आप जुड़ना चाहें तो निश्चित तौर पर आप जुड़ सकते हैं। कमेंट बॉक्स कर, में कमेंट करेंगे और इस वीडियो को शेयर भी करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। Bharat Tv देखते रहिए और कोरोना से बच के रहिए।